हेलो स्टूडेंट्स, आज हम phylum Porifera general characters and classification study करेंगे। Porifera जैसा कि नाम से ही है, पोरी यानी पोरस बॉडी, जिनका शरीर छिद्रित होता है उनको पोरीफेरेंस में काउंट किया गया है। पोरीफेरेंस अगर उनका हैबिटेट हम देखें, हैबिटेट हम देखेंगे, Porifera all are aquatic animals, यानी सब जलीय प्राणी होते हैं, mostly marine, except one family Strongylidae which lives in fresh water. Poriferans जो होते हैं सभी जलीय जंतु होते हैं, मोस्ट ऑफ देम समुद्रवासी होते हैं। केवल एक फैमिली जो स्पॉन्जिलिडी है, जिसका एग्जाम्पल स्पॉन्जिला है, which is a fresh water sponge, जो छोटे क्वेश्चंस में पूछा भी जाता है। इसके अलावा सब जो होते हैं मेराइनल होते हैं, समुद्रवासी होते हैं, लवणीय जल वाले होते हैं। अलवण जलीय फ्रेश वाटर स्पंज जो है वो केवल स्पॉन्जिलिटी में पाए जाते हैं। They are sessile and sedentary and grow like plants. ये स्थानबद्ध होते हैं यानी गति नहीं करते हैं। इसलिए पहले जब क्लासिफिकेशन ये हुआ था, इनका आइडेंटिफिकेशन, तो इनको प्लांट्स में काउंट किया था, गया था एक बार। तो इनकी ग्रोथ जो है वो भी प्लांट्स की तरह होती है। The body shape is vase, एक फूलदान के समान, सिलेंडर के समान, सिलेंड्रिकल लाइक, एसिमेट्रिकल और रेडियल सिमेट्री, यानी इनमें फूलदानी ये बेस के समान, वास के समान या सिलेंडर के समान होती है और असममिति होते हैं। यानी सममिति का मतलब आपको पहले भी बताया था मैंने, सममिति का मतलब होता है कि किसी एक स्पेशल एंगल से जब एक उसको काटते हैं तो बॉडी को बराबर दो भागों में बांटा जा सके, लेकिन इनको किसी भी एंगल से बॉडी को एक सिमेट्री में नहीं बांटा जा सकता है। या फिर ये अरीय समिति इनमें पाई जाती है। अरीय समिति यानी जिनमें रे ओरल और अबोरल सरफेसेस कंफर्म होती हैं, मुखतल और अपमुखतल। फिर आता है the body surface is perforated by numerous pores, और छिद्रित होते हैं शरीर, और उनको ostia, the ostia through the oscula by which the water exist. Ostia और ओस्कुलम दो प्रकार के छिद्र पाए जाते हैं। ओस्टिया से शरीर में पानी अंदर आता है, ओस्कुलम से बाहर निकलता है। Next one is the multicellular organism with the cellular level of body organization, no distinct tissue और ऑर्गन। इनके अंदर कोशिका स्तर प्रकार का शारीरिक संगठन, मैंने आपको बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में पढ़ाया था पांच तरह के, protoplasmic grade of body organization, cellular grade, tissue grade, organ grade and system grade.
सबसे प्रिमिटिव टाइप का होता है प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड का, जिसमें प्रोटोप्लाज्म यानी न्यूक्लियस प्लस सेल ऑर्गेनेली मिलके सारे बॉडी के काम करते हैं, वो होते हैं यूनिसेलुलर एनिमल्स में, जो कि प्रोटोजोआ होता है। दूसरे प्रकार का कोशिकीय स्तर प्रकार का, और कोशिकीय स्तर यानी जिनमें कोशिकाओं के द्वारा ही शारीरिक सारे कार्य पूरे होते हैं, विभिन्न प्रकार की कोशिकाएँ, और वो प्रकार का पाया जाता है पोरीफेरेंस में। तीसरे प्रकार का टिश्यू ग्रेड, यानी एक कार्य को करने के लिए एक समान आकार की कोशिकाएँ कुछ ग्रुप्स में बंट जाती हैं और वो ग्रुप्स पूरी बॉडी के कार्य को देखते हैं। वे डिफरेंट ग्रुप्स जिनको हमने पहले भी डेफिनेशन पढ़ी है कि समान आकार की कोशिकाओं का समूह ऊतक या टिश्यू कहलाता है। चौथे प्रकार का आएगा ऑर्गन ग्रेड, और मल्टी पल फंक्शनल जिनमें ऑर्गन्स होते हैं, जो कॉम्प्लेक्स एनिमल्स होते हैं, उनके अंदर क्या होता है कि डिफरेंट टाइप के टिश्यूज मिलके एक ऑर्गन का निर्माण करते हैं, वो डिफरेंट ऑर्गन्स डिफरेंट वर्क्स को परफॉर्म करते हैं। लास्ट आता है सिस्टम ग्रेड, जो सबसे कॉम्प्लेक्स एनिमल्स होते हैं, हायर एनिमल्स, जिनमें क्या पाया जाता है कि डिफरेंट टाइप के ऑर्गन्स एक सिस्टम जैसे हमारे अंदर है कि अगर हम खाना खाते हैं, पाचन तंत्र है, तो उसमें कितने ऑर्गन काम करते हैं। सबसे पहले माउथ है, इसके बाद बाद जो है फेरिंग्स है, ईसोफेगस है, स्टमक है, ड्योडिनम है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन है, रेक्टम, एनस। तो ये आप इस तरह से देखिए, ये सारे मिलके एक तंत्र बना रहे हैं जो एक काम को कंप्लीट कर रहे हैं। इस तरह से ये बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। तो पोरीफेरेंस में ये सेलुलर ग्रेड डिफरेंट टाइप की सेल्स पाई जाती हैं, जिसका ये जो होती है वो इन कार्यों को संपन्न करती हैं, जिसके अंदर इनके अंदर पाई जाती हैं थीजोसाइट्स होती हैं, मायोसाइट्स होती हैं, आर्कियोसाइट्स होती हैं, ये डिफरेंट टाइप की सेल्स पाई जाती हैं, क्रोमोसाइट्स होती हैं। फिर आता है they consist of outer ectoderm and inner endoderm with an intermediate layer of mesenchyma, therefore diploblastic, द्विस्तरीय होते हैं एक तरह से ये, बाहर की एक्टोडर्म जिसको पिनाकोडर्म कहा जाता है, अंदर की जो होती है वो कोइनोडर्म या कोइनोसाइट सेल्स होती हैं, और बीच का जो होती है वो ए सेलुलर लेयर मेसोग्लिया या मेसेनकाइमा पाई जाती है। तो इस तरह द्विस्तरीय होते हैं। The interior space of body is either hollow और permeated by numerous canals lined with choanocytes, and the interior space of the sponge body is called spongocoel. Sponges जो होते हैं उनके अंदर बाहर की पिनाकोसाइट्स, अंदर की कोइनोसाइट्स और बीच में एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है, खोखला होलो स्ट्रक्चर होता है जिसको स्पंजोसील कैविटी होती है।
ये आपको हमने अभी बताया कि ये स्थानबद्ध होते हैं, गति नहीं कर सकते। तो ये इनके अंदर जो कैनाल सिस्टम पाया जाता है, स्पॉन्जोसील कैनाल होती है जिसमें ओस्टिया के द्वारा पानी अंदर आता है और ओस्कुलम के द्वारा पानी बाहर निकलता है, और इस बीच इसकी सारी एक्टिविटी जो होती है उसी पानी के थ्रू जो अंदर आता है उसमें ये भोजन भी ले लेते हैं, इनके अंदर गैसेज का एक्सचेंज भी होता जाता है, इनके अंदर जो है वो वेस्ट प्रोडक्ट छोड़ दिए जाते हैं, इसके अलावा आवश्यक पदार्थ ले लिए जाते हैं, इनका फर्टिलाइजेशन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, स्पर्म ओवा भी छोड़ दिए जाते हैं। तो इस तरह से सारी एक्टिविटी इसी कैनाल सिस्टम से कंप्लीट होती है क्योंकि ये स्थानबद्ध एनिमल है। तो इस तरह से अंदर की सेल्स जो होती हैं वो कोइनोसाइट्स जो कि फ्लैजिलेटेड सेल्स होती हैं और वो स्पॉन्जोसिल कैविटी के अंदर पाई जाती हैं। अब आता है एट्थ जो है इसका कि the characteristic skeleton consisting of either fine flexible spongin fibres, siliceous spicules और कलकेरियस स्पिक्यूल्स। इनके अंदर एंडोस्केलेटन पाया जाता है और वो कंटिकाओं का बना हुआ वो कंकाल होता है, या तो कलकेरियस कंटिकाएँ होती हैं या फिर सिलिशियस सिलिका की बनी या कैल्शियम कार्बोनेट की बनी कणिकाएँ होती हैं, तो कंटिकाएँ होती हैं या स्पॉन्जिन फाइबर्स के द्वारा इनका कंकाल बना हुआ होता है। फिर आता है माउथ एब्सेंट होता है, डाइजेस्टिव डाइजेशन जो होता है इंट्रासेलुलर, भाई पानी के अंदर जैसे ही पानी ओस्टिया के थ्रू स्पंजोसील में जाता है, स्पंजोसील जो है उस वो कोइनोसाइट्स उसमें खुलती हैं, तो कोइनोसाइट्स के फ्लैजिला जो होते हैं इंगल्फ कर लेते हैं भोजन को, और फिर भोजन का पाचन जो है वो सेल के अंदर होता है, जिसको इंट्रासेलुलर डाइजेशन कहा गया है। फिर आता है excretory and respiratory organs are absent, नहीं पाए जाते हैं श्वसन और उत्सर्जन अंग। ये जो होती है अमोनिटिलिक होते हैं और अमोनिया को जो है सीधे पानी में स्पंजोसील में छोड़ दिया जाता है। अमोनिया एक बहुत ही टॉक्सिक गैस होती है। एक्स तो दूसरे फिर आता है contractile vacuoles are present in some fresh water forms, संकुचनशील जो रसदानियाँ पाई जाती हैं कुछ में। Nervous and sensory cells are probably not differentiated, नहीं पाई जाती हैं, डिफ्रेंशिएट उनको नहीं कर सकते हैं, यद्यपि इनके अंदर सेंसेस ज़रूर पाई जाती है। The primitive nervous system of neuron arranged in a defined network bipolar multipolar cell in some, but ये भी एक संशय ही है कि इनके अंदर नर्वस सेल भी पाई जाती हैं या नहीं। फिर आता है the sponges are monoecious, एक लिंगी होते हैं। <coughs> मोनोइशियस जो होता है वो द्विलिंगी होता है I think. Both sexes reproduction occurs by both sex, both sexual and asexual reproduction. द्विलिंगी होते हैं उसके बावजूद भी ये जो है इनके अंदर वो जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल होता है और क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है और इनके अंदर सेक्सुअल लैंगिक और अलैंगिक जनन दोनों प्रकार का पाया जाता है। Asexual reproduction occurs by buds and gemmule. अलैंगिक जनन जो होता है वो बड्स आगे से आगे अतिवृद्धियाँ जो निकलती हैं वो और जेम्यूल के द्वारा होता है। Sexual reproduction occurs via ova and sperm के द्वारा होता है। ऑल स्पॉन्जेज आर हर्मेफ्रोडाइट, जैसा मैंने आपको बताया कि द्विलिंगी होते हैं, मेल फीमेल दोनों टाइप के ऑर्गन्स इनके अंदर पाए जाते हैं, लेकिन फिर भी मैंने आपको बताया कि इनके अंदर पर निषेचन पाया जाता है। उसका कारण क्या है कि इसके अंदर प्रोटेंड्रस स्टेट पाई जाती है, पुंपूर्वता, यानी फीमेल गैमिट से पहले मैच्योर होता है मेल गैमिट, और मेल गैमिट नर युग्मक पहले मैच्योर होता है, परिपक्व होता है फीमेल से, इसलिए इनके अंदर जो होता है वो क्रॉस फर्टिलाइजेशन पाया जाता है। Fertilization in internal but cross fertilization can occur. Cleavage holoblastic, पूर्ण भंजी विदलन, यानी पूरा डिवाइड हो जाता है क्योंकि इसके अंदर। फिर आता है development is indirect through free swimming ciliated larva, जिसको एम्फीब्लास्टुला लार्वा कहते हैं। विकास इनका जो होता है वो इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट किसको कहते हैं? थ्रू डेवलपमेंट स्टेजेस, जैसे एग लार्वा, प्यूपा, फिर एडल्ट आता है, तो ये डिफरेंट स्टेज से होके गुजरता है, उसको कहते हैं एक तरह का ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। तो इसके अंदर एम्फीब्लास्टुला लार्वा पाया जाता है, ये नाम भी याद रखिएगा, छोटे क्वेश्चंस पे पूछा जाता है। The organization of sponges are grouped into three types which as ascon, जैसा मैंने आपको बताया कि इनके अंदर कैनाल सिस्टम होता है, तीन प्रकार का होता है। एस एक्स एस्कोन जो होता है सबसे प्रिमिटिव टाइप का होता है, जिसमें ओस्टिया सीधा ही उसमें स्पंजोशील में खुलता है और वो ओस्कुलम से बाहर खुलती है। साइकोन, साइकोन में जो होता है स्पंजोशील थोड़ी कैविटीज़ में ये कैनाल्स में बढ़ जाती है, जिसमें इनकरेंट कैनाल और रेडियल कैनाल होती हैं। और तीसरा ल्यूकोन बहुत ही कॉम्प्लिकेट होता, होता है, जिसमें फ्लैजिलेटेड चेम्बर्स बन जाते हैं। एग्जाम्पल इसके है क्लेथ्रिना, साइकोल है, ग्रेस ग्रेंशिया है, यूप्लेक्टेला है, हाइलोनीमा है। तो ये डिफरेंट टाइप के एग्जाम्पल्स इनके पाए जाते हैं। So these are the main basic characteristic features of poriferans. Thank you.